नमस्तार दोस्तों और सुनी कर स्वागत है हमारे चैनल पर फिर एक नई ख़बर लेकर आपके सामने हाजिद है और ये खबर है आज की यूक्लिट स्पेस टैलिसकोप को लेकर दरसल दोस्तों यूक्लिट स्पेस टैलिसकोप इस समय चोच्चा का विसा है क्योंकि 2030 में इसकी एजनसी ने बताया था कि ने रहस्यों को उजाकर करने के लिए 2023 में लांच किये जाने वाले यूक्लिट अंतरच्यान को अब असेंबल कर लिया है यानि इसका काम अपकूरी तरह से हो चुका है आज इसी के बारे में आप से कुछ चर्चा करेंगे कि आखे यूक्लिट से की क्या ज़रूरत है दोस्तों तो ब्रह्मानट को जतना भी अब तक समझा गया उतना कम है क्योंकि हर बार इसे वी जतना समझने की कोश्श की गई Гbranded. सामने आया क्योंकि वैज्ञानिक लगातार ये बताते ही है अपनी चर्चा में कि हमने अब तक ब्रह्मान का कुछ भी नहीं जाना क्योंकि ये बहुत बड़ा है इसे जितना समझो कम है वहीं उरोपिय अंतरिश एजंसी के इस मिसन का उद्देश छह साल का है जिसमें ये सू योकलिट स्पेस टेलिसकोप मिसन को 2023 की विसफोटक खबर माना जा रहा है योकलिट में दो उपकरण होंगे वी आईएस इमेजर और एन आईएसपी निकट अवरक्त इस्पेक्टोमीटर और फोटोमीटर जिनका काम होगा दस अरब प्रकास वर्स तक की अरबु आकास गं जो मदद करेगा बिजली पैदा करने और अंतरिक्ष की तरफ दुर्बीन का मुख करने में ताकि अंतरिक्ष को और करीब से जाना जा सके इस मिसन को जरूरी इसलिए भी माना जा रहा है क्योंकि खगोल विदो को यह जानने की मदद मिलेगी कि ब्रम्हांड का विस्तार कै कैसे हुआ और ब्रम्हांडी संरशनाय आखिर कैसे बढ़ी हैं ब्रम्हांड में क्योंकि योकलड अर्बो प्रकास वर्ष दूर अर्बो आकास गंगाओं की तस्वीर लेने का काम करेगा इसके साथ ही रात के आकास के एक तिहाई से अधिक एरिया को कवर भी करेगा ताकि बारीक से बारीक कबर पर भी इसकी नजर रहे वैसे एक जो सबसे जरूरी काम है इस मिसन का इस टेलिसकोप का वो है डाक अनर्जी और डाक मेटर की इस्टडी में मजबूती लाना gelir क्योंकि इसको लेकर अभी भी बहुत सारी बाते हैं जो मित है वैसे ये डाक अनर्जी औ और डाक मैटर टेलिसकोब के द्वारा तो दिखाई नहीं देगा पर चुकि बड़ी संख्या में आकास गंगाओं का अध्यन किया जाना है इसी वजह से इन्हेमी समझ पाना और गहराई से कि आखिर कैसे बनते हैं इनका अस्तित्व कैसे आया इसके सुरुआत कैसे हुई इस इत्रह से सही निसकर्स पर नहीं पहुंचे है वैज्यानिक यूकलिट का पूरा ध्यान यही समझने का होगा कि डाक यूनिवर्स क्या है वैसे सरल सब्दों में डाक यूनिवर्स हुए है जिसे अब तक नहीं देखा गया नासा की बात करें तो नासा का मानना है कि हमारे ब खगोल विदो का मानना है कि अर्बो आकास गंगाओं में इस्तित खर्बो तारे और ग्रह ब्रह ब्रह्मांड का सिर्फ 5% हिस्सा ही बनाते हैं। व्यज्यानिकों को ऐसा भी पता चला था कि इस डाक एनर्जी की वज़े से ब्रह्मांड पहले से कहीं जादा तेजी से फैल रहा है। इस तरह खगोल विदो ने अभी तक यही समझा कि डाक एनर्जी ब्रह्मांडी विस्तार को गती देती है, वहीं डाक मैटर ब्रह्मांडी संजचनाओं के विकास को नियंतित करने का काम करता है। लेकिन इस बात की कितनी संभावना या सच्चाई है वे अभी भी नहीं जानते और इसी के लिए युकलिड मिसन को त्यार किया गया है ताकि सही क्या है उसका पता लगाया जा सके है। तो दोस्तों ये थी पूरी बात युकलिड स्पेस टेलिसकोप को लेका जिसे युरोपें अंत्रिक्ष एजनसी द्वारा बनाया जा रहा है और जिसकी लांचिंग 2023 में की जानी है। फिलाल इसकों में इतना ही और खुबर के लिए जुड़ें रिमाइचर एन वर्ड से हमें जाज़त दे फिर मिलेंगी नहीं खबरों के साथ नमस्कार।